हेलो प्यारे students, my name is saifulnisbah, welcome to my Earth Study channel. बच्चों, आज के हम इस वीडियो में आपका चैप्टर नंबर सेवन करने वाले हैं, जो कि एक नज़्म है जिसका नाम है बहार। तो किस किस को बहार का मौसम पसंद है मुझे कमेंट करके बताएं आप लोग। तो बहार का मौसम जो जिसको नहीं पता उर्दू में, यानी स्प्रिंग सीज़न। ओके, आप लोगों को पता है स्प्रिंग सीज़न में क्या होता है? अभी अभी स्प्रिंग सीज़न ही चल रहा है। स्प्रिंग सीज़न कब से कब तक चलता है हमारा? मार्च से जून तक, ठीक है। मार्च से जून तक हमारा स्प्रिंग सीज़न चलता है, यानी बहार का मौसम। अब बहार के मौसम में क्या होता है? हर तरफ बहुत ज़्यादा हरियाली होती है, बहुत क्या होता है, आ, हमारे खेत जो हैं वो लहलहाते हुए होते हैं, चिड़िया गाना गाती हुई होती हैं और बहुत खुशहाल सा मंज़र होता है हर तरफ, ठीक है। तो और चमकदार चीज़ें, चमक च, सब कुछ चमक रहा होता है, सूरज की धूप पड़ रही होती है बाग़ों में, इस वजह से सब तरफ बहुत ज़्यादा अच्छा मंज़र नज़र आता है इस वक्त, ठीक है। तो चलिए अपनी नज़्म को स्टार्ट करते हैं। आया है बहार का ज़माना, बाग़ों के निखार का ज़माना, कलियाँ क्या क्या चटक रही हैं, सारी रोशें महक रही हैं, हल्की हल्की ये उनकी खुशबू फैली हुई है चमन में हर सू, चिड़िया गाती हैं गीत प्यारे, सुनते हैं फूल चमन में सारे। अब हम देखेंगे आया है बहार का ज़माना, यानी बहार का ज़माना, बहार का जो वक्त है, बहार का जो मौसम है वो आ चुका है। और बाग़ों की, बाग़ों के निखार का ज़माना, यानी निखार यानी ताज़गी। अब अब क्या वक्त आ गया है कि बाग़ों में ताज़गी होगी, बाग बाग भी बहुत अच्छे से ताज़ा हो हो रहे होंगे। और कलियां क्या क्या चटक रही हैं, <coughs> कलियां जो हैं वो चटक रही हैं, ठीक है, यानी चटक रही हैं, चटक रही हैं से मतलब है खिल रही हैं, कलियों में कलियों का खिलना, चटक रही हैं मतलब कलियों का खिलना, कलियां जो फूल वगैरह हैं वो खिल रहे हैं, जो फूल हैं वो क्या हो रहे हैं, खिल रहे हैं अब, ठीक है। अब मुरझा नहीं रहे, मुरझाने का वक्त नहीं है, अब खिलने का वक्त है इन फूलों का। सारी रोशें महक रही हैं, रोशें यानी क्यारियों के दरमियान के रास्ते, क्यारियाँ होती हैं ना जो फूलों की या फिर किस क्यारियाँ बनी होती हैं, उनके बीच का जो रास्ता होता है वो महक रही हैं, सब कुछ महक रहा है, वो रास्ते महक रहे हैं जहाँ क्यारियाँ हैं, हल्की हल्की है उनकी खुशबू, बहुत हल्की हल्की सी खुशबू क्या है फैली हुई है चमन में हर सू, हर सू यानी हर तरफ, चमन यानी बाग, बाग में हर तरफ क्या है खुशबू फैली हुई है हल्की हल्की। चिड़िया क्या कर रही हैं, जब इतना अच्छा मंज़र है भाई तो जानवर क्या कर रहे होंगे छोटे छोटे वहाँ पर गीत गा रहे होंगे, चिड़िया गाती हैं गीत प्यारे, सुनते हैं फूल चमन में सारे। अब जब चिड़िया गाने गा रही हैं, इतने प्यारे प्यारे गीत गा रही हैं, तो कौन सुनेगा वहाँ बागों में? तो कोई इंसान नहीं है, वहाँ पर फूल हैं चमन में। तो वो क्या कर रहे हैं, सारे सारे जो बाग में फूल हैं वो सुनते हैं किसका गाना? चिड़िया का गीत सुनते हैं। फिर आती है हमारे दूसरे पैराग्राफ, कितनी कितनी राहत फ़िज़ा हवा है, गोया जन्नत का दर खिला खुला हो, खुला है। खुश खुश हर एक आदमी है, हर शे में बला की दिलकशी है। कैसी दिलचस्प चांदनी है, चांदनी एक नूर की तनी है। हर दिल में उमंग किस कद्र है, सब पर ही बहार का असर है। सड़कों पर जो लोग जा रहे हैं, गज़लें अफसर की गा रहे हैं। कितनी राहत फ़िज़ा, फ़िज़ा यानी हवा, ठीक है, राहत फ़िज़ा यानी आराम को बढ़ाने वाली। तो कितनी ज़्यादा अच्छी हवा जो है वो चल रही है कि राहत को बढ़ा रही है, गोया जैसे जन्नत से हवा आ रही है, जन्नत का जो है, जन्नत की खिड़की खुली हो और वहाँ से हवा जो है वो आ रही हो, ऐसा लग रहा है। खुश खुश हर एक आदमी है। अब भाई जब इतनी अच्छी हवाएं चलेंगी, सब कुछ इतना अच्छा अच्छा होगा, तो आदमी जो है वो तो खुश होगा ही। हर शे में बला की दिलकशी है। बला की दिलकशी यानी दिल के बेहद लुभाने वाली, दिल को बे, बेहद लुभाने वाली। तो दिल को बेहद लुभाने वाली हर शे जो है, हर चीज़, हर चीज़, शे यानी चीज़, हर चीज़ क्या है, बहुत दिल को लुभा रही है। पेड़ पौधे, तितलियाँ, परिंदे, सब कुछ बहुत ज़्यादा दिल को लुभा रही हैं और इससे इंसान खुश हो रहा है। कैसी दिलचस्प चांदनी है, चांदनी एक नूर की तनी है। तो ऐसा लग रहा है कि कितनी दिलचस्प चांदनी है, यानी कितना, कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें चमक रही हैं और ऐसा लग रहा है जैसे चांदनी जैसा नूर आ रहा है सब में। कितना नूर होता है ना चांद में, उसी तरह से सब चीज़ों में दिलचस्प चांदनी से सब कुछ लग रहा है। ऐसा इतना नूर आ रहा है हर चीज़ में, हर दिल में उमंग, उमंग यानी जोश, ठीक है, किस कदर है, सब पर ही बहार का असर है। यानी इतना अच्छा मौसम है तो काम करने का तो ऑब्वियसली मन करेगा सबका, है ना। तो जब इतना अच्छा मौसम है तो सबका काम करने का मन करेगा, सबके दिलों में बहुत जोश भरा हुआ है, सब मेहनत में लग रहे हैं, कोई खेत में काम कर रहा है, बच्चे अपनी पढ़ाई में, बच्चे बच्चे इस वक्त क्या करते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं। आप लोग भी नानी के यहाँ पर जा रहे होंगे इस वक्त और बहुत मज़े कर रहे होंगे पेड़ों पर, झूलों में, तो बहुत उमंग है सबके अंदर। और सड़कों पर जो लोग जा रहे हैं वो किसकी गज़लें गा रहे हैं, ये लिखने वाले कौन है? <coughs> इस गज़ल को लिखने वाले, सॉरी, इस नज़्म को लिखने वाले कौन है? अफसर मेरठी। तो जब ये नज़्म अफसर मेरठी ने लिखती है तो ये गज़ल लोग गाते जाते हैं, गज़लें अफसर की गा रहे हैं, ठीक है। अफसर, अफसर यहाँ पर कौन है? नज़्म निगार हमारे, जिसने नज़्म लिखी है। तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं, जो नज़्म निगार होते हैं वो अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं, उनका असली नाम नहीं होता है ये वाला जो होता है अफसर, ठीक है। तो चलिए बच्चों, आपकी जो ये नज़्म है यहीं पर ख़त्म होती है। आ, अभी हम वर्ड मीनिंग देख लेते हैं इसके, आप लोग मेरे साथ याद करें। निखार यानी ताज़गी, सफाई, उजलापन, खूबसूरती। चटक रही है यानी खिल रही है, कलियों का खिलना। रो रोशें यानी रोश की जमा, क्यारियों के दरमियान के रास्ते। हर सू हर तरफ हर जानिब। राहत फ़िज़ा आराम को बढ़ाने वाला। बला की दिलकशी दिल को बेहद लुभाने वाली। उमंग, जोश, तरंग, ठीक है, ये सब। तो बच्चों आपका जो ये नज़्म है वो यहीं पर ख़त्म होती है। मिल आपकी नज़्म यहीं पर ख़त्म होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।